गूड मॉर्निंग स्टुडेंट वेलकम टू आर्सी आई एज यू है ओनलाइन ग्लासेज तो स्टुडेंट कल हम बात कर रहे थे चैमिकल काइनेटिक्स और कैमिकल काइनेटिक्स में हमने दो टोपिक की बारे में स्टेडि कर चुके हैं पहला टोपिक हमारे जो था वो था क types of reactions on the base of rate तो three types की reactions आपने पड़ी थी ठीक है, आनिक reactions इसको आपने बोला था very fast, फिर आरी था हमारे पास हमें very slow और सबसे लाश्ट में रहा थी slow reactions और moderate reactions और moderate reactions जो होती हैं उनकी rate को measure कर सकते हैं इनकी study हम इजली कर सकते हैं उसके बाद में student हमने पड़ा कि rate of reactions किसी भी reactions में rate को measure कैसे करेंगे rate को हम कैसे निकालेंगे तो हमने कहा था कि rate जो होती है वो किसी भी reaction में the change in concentration of reactant and product in a unit time called rate of reactions फिर हमने बोला कि एक chemical reaction अगर R से P में convert हो रही है किस में convert ही रही है R से P में convert हो रही है तो यहाँ पर इसकी concentration time के साथ-साथ क्या होगी decreasing होगी और इसकी concentration क्या होगी increase होगी ठीक है अगर जिसकी concentration decrease हो रही है तो हम यहाँ पर minus sign इससे पहले लेंगे और अगब increase होरी है रही हैं से sign लगाते है positive, अब minus और positive को मतलब क्या होगा minus sign जो होता है, वो represent करता है decreasing concentration गो और positive sign represent करता है increasing concentration गो ठीक है, क्योंकि r is always positive, r कभी negative में नहीं होती अब student, आज जो हम बात करेंगे वो हम बात कर रहे है types of rate rate के types क्या क्या है कोई भी एक chemical reactions जो होती है उसकी जो rate होगी, वो कितने types के हो सकते है, तो ये जो rate हमारे पास student होगी, ये दो type की होगी two types इनको divide कर सकते है या फिर बोल सकते हैं, three types की reactions भी होती है, sorry three types of rate of reactions एक आती हमारे पास में r initial rate, तो r initial rate जो होती है at t ब्रावर time पर, at t ब्रावर 0 second पर जो rate होती है, उसको initial rate हम कहते हैं, तो हम यहाँ पर दो ठीकी बात करेंगे, पहली जो हमारे पास में है r average मनलब कि average rate इसको हम क्यों बोलेंगे average rate और दूसरी जो हमारे पास में होगी, वो क्या होगी r instant, इसका मन्दों होगा देखो, r average यह हो जाएगा average और यह हो जाएगा instant instant, यह पर बोलें instantaneous rate सबसे पहले हम बात करते है r average की r average जो दी होती है, अगर यहाँ पर बात करें, एक chemical reaction आपको दी गई है यह chemical reaction है अब देखो, यह जो reaction होगी r से किसमें change हो रही है p में, like time हमें बात किये थी तो इस reaction की जो r average होगी उसका जो formula होगा वो होगा, plus minus del क्या होगा, plus minus del r, यह पर क्या लेंगे p upon del t देखो, हम यहाँ पर दिख रहे हैं, सिधे-सिधा सा कि यह हमारे पास की आ सकता है, और भी आ सकता है ठीक है, अगर मालों में r average निकालनी है reactant की, r का मतलू क्या हो जाएगा reactant, और p का मतलू क्या हो जाएगा product, तो हमें किस करते को अगर r average हमें reactant की निकालनी है तो सिधा सा formula हो जाएगा r average किसके निकाल रहे हैं, रियक्टेंट की निकाल रहे हैं, तो यहाँ पर देखना, student, our average of reactant, तो हमारे पास में जो formula होगा, वो क्या होगा, minus del r upon del t, इसको हम क्या बोलेंगे, कि our average जो होती है, हमारे पास में जो change in concentration है, तो change in concentration of reactant and product को, अगर उसमें जो time लग रहा है, change होने मे उससे divide कर दें, तो हमारे पास में क्या जाएगी, r average, तो यह तो हो जाएगा, आपके पास में r average reactant का, और r average अगर हम बात करें, of product की, तो क्या हो जाएगा, plus del p upon del t, अभी मैंने पिछले last video मैंने आपको बताया था, कि यहाँ पर जो हम negative sign use में ले रहे हैं, इस negative sign का मतलब क क्या होगा, decreasing concentration, इस negative sign का मतलब क्या होगा, decreasing concentration, क्योंकि time के साथ-साथ, जो reactant है, उसकी concentration क्या होती है, decrease होती है, student, और यहाँ पर जो positive sign होगा, इसका मतलब क्या होगा, increasing concentration, time के साथ-साथ, product की जो concentration होगी, वो क्या होगा हमारे पास में, increase होगी, student, ठीक है, student, तो यह तो हो गया, R average, और R अगर बात करें, मानो rate जो होती है, हमारे पास में, reactions के जो rate जो होती है, अगर rate के unit के बात करें, देखो, हमारे पास में जो rate होती है, unit of rate, अब माम अगर इसकी rate के बात करते है, यह देखो, R average दिया होगी, कोई साभी हो, अब R के जो unit होगी, तो यहाँ पर हमारे पास में क्या होता है, टाइम होता है, अब टाइम जो आपके पास में होगा, वो सेकिंड में हो सकता है, मिनिट में हो सकता है, हावर्स में हो सकता है, यर्स में हो सकता है, और कंसेंट्रेशन जो होगी, कंसेंट्रेशन की यूनिट जो आपके पास में होती है, देखो, यूनिट होगी आपके पास में, जो rate जो होगी, rate, rate की जो unit होगी, वो क्या होगी आपके पास में, R क्या हो जाएगा, mole, letter inverse, time in hours, ये R की क्या हो जाएगा, हमार पास में, unit हो जाएगा, अब इस्टुडेंट बात करते हैं, इसी के आगे अगे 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 चाचा करें, R instant के बात करेंगे, लेकिन थोड़ा सा अगर इसके बारे बात करेंगे, तो student देखना, आपको एक reaction दी गई है, और ये reaction कौँछी दी गई है, आपको, R किसमें कनोट हो रहा है, P में कनोट हो रहा है, ये जो reaction है, तो देखना, at T ब्राबर, 0 second, at T equal to 0 second पर, इसकी तो concentration है, reactant कितने दी गई है, 10 mole per liter, तो इसकी concentration कितने होगी, 0, लेकिन T बराबर, अगर 1 second के बात करें, ये कितना हो जाएगा, 9, ये हो जाएगा 1, T बराबर, 2 second बात करें, ये हो जाएगा 8, ये हो जाएगा आपको पास में, 2, T बराबर, 3 second के बात करें, ये कितना हो जाएगा, 7, ये क्रीज हो रही है, तो हम यहाँ पर एक करव बनाते हैं, एक graph को प्लोट करते हैं, और इन दोनों के बीच में relation को show करते हैं, तो इधर देख ना student, आपके पास में यहाँ पर इमान दू, यह करव आ रहे हैं, आप graph बना रहे हो, ठीक है, आप क्या बना रहे हैं यहाँ पर graph बना रहे हो, और अगर आप graph यहाँ पर बना रहे हो, इस graph में एक तो होगा x-axis, एक क्या होगा y-axis, तो x-axis पर तो आपके लेना है time अब time जो होगा, आपका आपके मान लो second में, और यहाँ पर जो y-axis पर आप लोगे concentration of reactant अगर मालो आप graph किसका बना रहे हो reactant का और यहाँ पर graph किसका बना रहे हो आप रोडेक्ट का ठीक है तो यहाँ पर आप पास concentration किसके आएगी यहाँ पर आएगी concentration of reactant मतलब की r ठीक है अब आप बताओ जैसे कि यह दिया हुआ है 10,9,8,7,6,5,4 तो यह decrease हो रहा है अब जब आप पास में decrease यहाँ पर होगा तो यहाँ पर जो graph आपके पास बनेगा hypervola बनेगा तो देखना student यह graph यहाँ से यहाँ चलेगा और कुछ इस परकार से sir यह आप पास में concentration दी हुए है मान लो इसको हम यहाँ से एक बार यहाँ से cut करते हैं और एक बार यहाँ से इसको नीचे से line जरम मिलाएंगे यह आप पास में आजाएगा T1, यह क्या आजाएगा T2, यह आजाएगा आप पास में R1 और यह क्या आजाएगा R2 तो student R1, R2 यह जो दिया हुए है इन दोनों के बीच का जो difference हो जाएगा यह हो जाएगा DL, R क्या हो जाएगा DL, R और यह जो हो जाएगा पास में difference इसको हम बोल देंगे DL, T तब यहाँ पर हमें R average निकालनी है और R average हम किसके निकालेंगे reactant की तो यहाँ पर formula क्या हो जाएगा R average और R average किसके निकाल रहे है reactant का तो sign किसका हैगा minus का DL, R upon DL, T यह इसका formula हो जाएगा ठीक है student अब बात करते हैं product की तो अभी हमने देखा product की concentration क्या हो रही है increase हो रही है तो इसका जो graph आपके पास बनेगा यहाँ जो आप ग्राफ बना रहे हैं आपके पास में concentration and time with respect to reactant का बना रहे हैं यह जो आपके पास में करव आएगा with respect to reactant कि यह जो करव आप बना रहे हो यह जो graph आप बना रहे हो concentration and time with respect to reactant बना रहे हो और यह किसका बनेगा आपके पास में concentration and time with respect to product यहाँ पर आपके लेना है time यहाँ पर आपके पास में जाएगा concentration of product क्याएगा concentration of product concentration of product इसको हम लिख देंगे तो देखना इस्टुडेंट यह जो concentration है आपके पास में यह तो हो रही थी time के साथ decrease और यह concentration क्या हो रही है time के साथ increase हो रही है तो हम इसका ग्राप किस परकार से बनाएगे कुछ से इस परकार से ठीक है अब आप क्या करोगे एक लाइन को यहां से इस परकार से डेनोट कर दो और एक आपके पास में यह है इसको आप time मान लो T1 इसको time मान लोगे T2 ठीक है यह क्या हो जाएगा आपके पास में P1 और यह क्या हो जाएगा P2 तो बताओ यह जो difference होगा यह क्या होगा डेल P और यह जो time difference होगा interval होगा time interval जो होगा यह हो जाएगा डेल T तो R average जो होगी वो किसी निकाल रहे है हम product की वो क्या होगी plus डेल P upon डेल T यह इसका ग्राफ हो जाएगा तो student types of rate जो होती है दो types हम आपके पढ़ रहे हैं तो पढ़ रहे है R average और एक हम पढ़ रहे है R instant अभी हमने बात की R average की R average क्या होगा हमारे पास में वो ही दिया हुआ है कि change in concentration of reactant इन यह unit time तो change in concentration को जो time यहाँ पर लग रहा है time taken जो लग रहा है अगर उसे हम divide कर देए हमारे पास क्या जाएगी R average आ जाएगी और R average जो प्रेक्टर निकालेंगे तो minus का sign पहले और R average अगर product की निकालेंगे तो आप sign किस का जाएगा positive का जाएगा अगर बात करें rate जो होती है rate की unit होती है rate की unit होती ही more little inverse time inverse अब time आपके पास में second में हो सकता है minutes में हो सकता है जो भी है अपके पास में ठीक है और यहाँ पर बात करते हैं सची graph की अब यहाँ graph float कर रहे हैं आपर curve बना ठीक है तो देखना एक reaction दी वही है आपको randomly कुछ भी हो सकती है अब यहाँ पर यह जो reactant जोगा product में convert हो रहा है तो यहाँ पर इसकी जो एट की अबरावर 0 सेकंड पर इस reactant की जो concentration है वो कितने दी वही है 10 mole per liter दी वही है तो देखो इसके कितने हो जाएगी 0 इस टार्ट के जब यह reaction जो भी start होगी जब भी कोई reaction इस टार्ट होती है तो उस time पर इस reactant की कितने पर है concentration दी वही है दी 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 डाउन होने लग जाती है तो वही concept यहां लग रहा है student कि reactant से product में जाने जब हम convert करते हैं तो इसकी concentration जाओगी decrease जाओगी increase तो यहां पर हमने curve बनाया है और यह इसका curve हो जाएगा reactant का यह curve इसका हो जाएगा product Thank you student